एक तो ये समझो कि जब कोई साधना करता है तो उसको लंबा समय लगता है इस स्थिति तक जाने के लिए। आसन सिद्ध होगा, ध्यान लगेगा, कुंडलिनी शक्ति उठेगी, चढ़ाई शुरू होगी, बहुत लंबा समय लग जाता है। आप ये समझो, 8 महीने जब हम बोल करके मुख से भजन करें, मुख से 8 महीने कम से कम भजन करना, चलता रहे भजन, आंख खुले तब भी चलता रहे, बैठे तब भी चलता रहे, काम करे तब भी चलता रहे, लगातार सोए तो भी ध्यान करते हुए सोए, बोलते बोलते जब उठेंगे वही जाप होता हुआ मिलेगा। फिर ये जाप मन में चला जाता है, कंठ में चला जाता है, सांसों में चला जाता है। फिर वो आवाज बाहर की बंद हो जाती है, अंदर में जाप शुरू हो जाता है। वो जाप चलता है 16 महीने। वो 16 महीने इसी प्रकार से जाप होगा। फिर वो जाप 16 महीने बाद किसी ने अच्छी तरह से उसके ऊपर काम किया है, मेहनत की है, लगन भाव विश्वास से, वो हृदय में चला जाता है। फिर हृदय का जाप चलता रहता है, एक पल के लिए भी भूल नहीं लगती। फिर 32 महीने का समय उसमें लगता है। 32 महीने उस जाप को चलते चलते जब हो जाएंगे, आपको घटनाएं भी दिखाई देंगी, आगे आने वाला समय भी दिखाई दे सकता है। आसपास जो आपके पास सो रहे हों लोग, या आपके जो नज़दीक लोग हैं, जिनके आपके चित्त में जिनके sanskar पड़े हुए हैं, उनके आने वाले जीवन की घटनाएं भी स्वप्न में, ध्यान में एहसास होने लगेगा, पता लगने लगेगा। फिर वही जाप 32 महीने पूरे होने के बाद नाभि में चला जाता है। जब नाभि में ये जाप चला जाता है तो वहाँ क्रियाएं शुरू हो जाती हैं। बिना किए प्राणायाम होता है, भिन्न भिन्न प्रकार की क्रियाएं वो 64 महीने तक चलती रहती हैं। उसके बाद ब्रह्म की तरफ कदम बढ़ता है। ये साधना जब आप करोगे, ये सीढ़ी दर सीढ़ी आपको पता चलती रहेगी, रास्ता दिखता रहेगा, आगे बढ़ते रहोगे। तो जो लोग साधना करते हैं लंबे समय तक, उनको जब आसन सिद्ध होता है तब ये क्रियाएं शुरू होती हैं। किसी भी प्रकार की कुंडलिनी जागरण की क्रियाएं, हाथ पैर हिलने लगे और जो भी क्रियाएं किसी भी प्रकार की तब शुरू होती हैं। मैं थोड़ा बारीकी से समझा रहा हूं आपको। लेकिन जो देवी देवताओं की, पितरों की, प्रेत की जो चीजें होती हैं, उन्हें साधना की आवश्यकता नहीं होती। वो कहीं भी उछल कूद मचाने लगती हैं और कभी भी उछल कूद मचाने लगती हैं और कभी भी शुरू हो जाती हैं। कुछ लोग मंत्रों के प्रभाव से भी कर देते हैं इन चीज़ों को, कुछ लोग तंत्रों के प्रभाव से भी आत्माओं को खींच करके शरीरों में डाल देते हैं, उससे भी ये कार्य हो जाता है। फिर हाथ पैर वो भी मार रहा है, वो भी मार रहा है, अंतर क्या हुआ? आप ये समझो, जो कुंडलिनी जागरण का खेल होगा वो ध्यान में बैठकर ही होगा। ये नहीं कि आप कहीं भी जा रहे हैं, गाड़ी में हाथ पैर मारने लगे और आप समझो कि कुंडलिनी जागरण चल रहा है। नहीं, वो कोई दूसरी आत्मा हो सकती है शरीर में सवार, लेकिन वो कुंडलिनी जागरण नहीं है। वो बैठने के बाद ही शुरू होगा। जब आप साधना करोगे, बैठ करके उसी स्थिति में जब आप चले जाओगे अपने आसन के ऊपर, तब ये चीजें शुरू होंगी।